अलो गाईज, वेलकम बैक टू माई योट्यूब चैनल तो यार आज के इस वीडियो में जिस पंजाबी गाने को हम हिंदी में ट्रांसलेट करने वाले हैं उस गाने का नाम है तेरा दूर नी कैनेडा और इस गाने के सिंगर का नाम है पवित्तर लसोई तो यार वीडियो शुरू करने से पहले सिर्फ इतना ही कहना चाहिए अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरी कैनेडा को सब्सक्राइब जरूर करें तो तेरा दूर नी कैनेडा साथे पिंड़तों नी ओथे मारी कूक ना सुने, और तैनू डॉलर आदे मोह वीच पीजिये, मी बित्तरा दी हूक ना सुने तो यार इस लाइन का मतलब है, तेरा कैनेडा देश मेरे गाउं से इतना भी दूर नहीं है कि वहां का शोर सुनाई ना दे और तू डॉलर के मोह में इतनी डूप गई है कि तुझे मेरे रोने की आवाज तक नहीं आती मी मेरा सुन सुन गला दिल डरता, मी मेरा सुन सुन गला दिल डरता, जमाना बड़ा तेज होई जानता है वो तेरी चल दी ये फाइल पी आर दी, मी मुंडा ओवर एज होई जानता है मेरा दिल बाते सुन सुन के डर रहा है कि ये जमाना बहुत तेज होता जा रहा है तेरी PR की फाइल अभी भी प्रोसेस में है वो लड़के की उमर बढ़ती जा रही है हो कदे चांद वांग रेंदी सी उनीक दी तो हुन इगनोर कर दी हो मैंनों लगदा बलेंडर ते लाएंगी निकल्ला हुन होर कर दी कभी चांद की तरह मेरा इंतिजार करती थी और अब मुझे इगनोर करती है मुझे लगता है कि अब मुझे बलेंडर पीने पे लगाएगी अब तो कुछ औरी बाते करती है अब तु मेरी कॉल भी पिक नहीं करती है अब क्यू मुझसे इरिटेट हो रही है और तेरी ओदो दी है जिम्मेवारी जट को सी गुता जदो दो कर दी कि तेरे याद होना तेरे पिछे कईयां दी स्कूल चे में पाड़ी वर्दी तेरी तब से जिम्मेवारी है जट के पास जब तु दो चोटी बनाती थी उच्छे तो याद ही होगा कि तेरे पिछे स्कूल में कितने लड़की वर्दी फार दी थी मैंने मी हुण देख्या स्टोरिया चो कोलन नो तेरे अंग्रेज होई जान्द है अब तेरी स्टोरिय में दिखता है की कोई अंग्रेज तेरे करीब होता जा रहा है मेरी मा आभी भी मेरे लिए दुआये पढ़ती है तो लड़का न अमरवादियो कहीं और जट धरने तर उडले, हैलोवीन दानी तैनो क्यूक रेज हुई जान्द है जट किसानी धरने पे अपने अधिकारों के लिए धक्के का रहा है और तू हैलोवीन के पीछे पागल होए जा रही है तो यार होप करता हूँ इस सोंग की हिंदी ट्रांसलेशन आपको पसंद आई होगी ऐसे ही और पंजाबी सोंग के हिंदी ट्रांसलेशन वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें चैनल और वीडियो को लाइक और शेर ज़रूर करें